ओम स्री गणेशा नमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत हैं दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 12 सितंबर रवी बार आज के कन्या रास्ति फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान डेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मिवसाय कैसा रहेगा, केरियर कैसा रहेगा, घर बरिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटफिशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुँच सके तो चैनल दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन पहली बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज ओफिस में आपके काम को लेकर बौछ आपकी तारिफ करेंगे साथ ही कामकाजी महिलाओं के लिए दिन रहत पूर रहेगा साथ ही साथ आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत होगा किसी तरह के विवादों में पढ़ने से बचना होगा नहीं तो कोई खास मोका आपके हास से निकल जाएगा आपका रुका हुआ काम समय पर पूरा होगा और घर में धार्मिक महौल रहेगा जिससे परिवार में खुसियां बनी रहेंगी साथ ही आप आज कोई नया काम करने की सोच सकते हैं जिससे आपको सफलता भी मिलेगी आफिस के काम समय से पूरे होने से अधिकारी आप से खुस रहेंगे साथी केरियर में आप नए आयाम इस्ताबित करेंगे सफलता आपके कदम जूमेगी किसी कंपनी की बड़ी डील आपके हाथ लग सकती है अगर आप कला के छेतर से जुड़े हैं तो तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे आज आपको किसी समस्या को सुल जाने का मौका भी मिलेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगिट्यू रहेगा आर्थिक नुकसान की संभावना बनी हुई है सकारात्मक और नगारत्मक पहलों की अच्छे से जाच करें कारिये चित्में दूसरों की बातों पर विश्वास करने की बजाए सुए के निरने पर फोकस करें करमचारियों के बीच विवाद की संभावना बन रही है सावधान रहें अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में धन से संबंदित लें देन सावधानी पूरों करें वरना दूसरे आपका फायदा उठा सकते हैं आपके लंबे समय से अटकेवे कारिया पूरे होने की संभावना है विवसाय में विकास के अवसर प्राप्त होंगे, दिन अनुकुल रहेगा और कमाई की अच्छी संभावना है बिजनेश में कोई बड़ी डील संभाव है और विवसाय में कोई बड़ा आर्थिक लाव हो सकता है जीना दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में किसी तरह के विवादों में पढ़ने से आपको बचना होगा साती सात पारिवारी खर्चों पर भी आपको कंट्रोल करना होगा किसी काम में परिवार वालों की राय आपके लिए बहतर साबित होगी आज जीवन साती के साथ मंदिर जाएंगे और घर परिवार में प्रेम और सुहादरपूर महाल बना रहेगा भाई बेनों से सयोग मिलेगा और माता पिता का असिरवाद और सफलता और खुसी परदान करेगा पाजिवारी के रिष्टे अच्छे रहेंगे जियां दोस्तों आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी जो रिष्टे अलग से हैं उनमें लोक मरियादा का पालन करें ऐसे रुस्तों से आज दूरी बना कर रखें दाम पते जीवन में जीवन साती से सहीयोग और समर्पन प्राप्त होगा जीवन साती आपका हर कारिये में सपोर्ट करेंगे और सहता भी साती जीवन साती से प्रेंपूर महौल बना रहेगा दोस्तों अब पात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में स्वास्त के मामलों में दिन अच्छा सावित होगा कोई मोसम जनित स्वास्त समस्या उ नुए बना कर खिलाएं और सूरिय देव को जलर्पित करें और 108 बार इस मत्र का जाप करें ओम सूरिय देवायनमा ओम शूरिय देवायनमा इस पिरकार उपाय करने से आपकी सभी मनों कामनाई पूल होंगी दोस्तो आपको भगवान सुर्य देव का सिर्वात प्राप्त हो कमेंट में जै सुर्य देव असलिके जन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुप और मंगल में हो